वेलकम एवरीवन। पिछले क्लास में हम लोगों ने पजल का टाइप पढ़ रहा था, ठीक है। तो पजल के पहला टाइप था, उसमें क्या था, पर्सन दिया हुआ था और पर्सन के साथ हमको कुछ प्रोफेशन दे दिया था। तो पर्सन था मेरा और इसका क्या दे दिया था, प्रोफेशन, यानी मैक्सिमम इसको कहेंगे कि दो वेरिएबल था, ठीक है। पर्सन और प्रोफेशन दो वेरिएबल था। पर्सन और प्रोफेशन दोनों को हमको अरेंज करना था। इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर टू में हम देखेंगे कि यहाँ पे तीन वेरिएबल दिए हुए हैं, ठीक है। सबसे पहले पर्सन दे दिया है मेरा, पर्सन के साथ मेरा क्या दिया है, नेक्स्ट दे दिया है कि किस आ, कौन सा फ्रूट उनको पसंद है, ठीक है, फ्रूट, और उसके साथ हमको दे दिया है कि उसका फेवरेट सिटी क्या है, सिटीज नहीं होना चाहिए, उसका फेवरेट सिटी क्या है, ठीक है। तो इसमें हम लोग को दो वेरिएबल था और इसमें हम लोग को तीन वेरिएबल था। दोनों को सॉल्व करने का तरीका बिल्कुल सेम है, ठीक है। आप हर बार की तरह हम लोग वही काम करेंगे कि वीडियो को पॉज कीजिए। इस क्वेश्चन को बनाने में मैक्सिमम आपको five to six up to seven शुरुआत है अगर, तो लेस देन टेन मिनट भी लग सकता है, ठीक है, टेन मिनट से कम समय भी लग सकता है। तो आप इसको एक बार ट्राई कीजिए खुद से बनाने का, फिर हम लोग मिलके इस वीडियो को, फिर हम लोग मिलके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। होप सो आपने ट्राई किया होगा सॉल्व करने का। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते क्या दिया, P Q R S T V and W are seven friends, each of them likes a particular fruit which मतलब बनाना, मतलब फ्रूट दे दिया है और एक पर्टिकुलर फेवरेट सिटी है उनका। The choice of fruit and favourite city of seven friends are not necessary in same order, ठीक है। तो ये दे दिया सिंपल की यहाँ पे बस इंस्ट्रक्शन हमको दे रहा है कि जरूरी नहीं है कि जिस ऑर्डर में पर्सन दिया हुआ है, यानी P Q R S T U V, और जिस ऑर्डर में ही फ्रूट दिया हुआ है वही ऑर्डर फॉलो हो। हमको इससे एक यूनिक ऑर्डर निकालना है, given set of instruction, given clue के साथ हमको एक यूनिक ऑर्डर निकालना है। तो देखते हैं सबसे पहले क्या दे रहा है हमको, पढ़ेंगे कि Q likes mango and his favourite city is Chennai. तो बनाने का तरीका है कि दो वेरिएबल दिए हुए हैं, तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं, सबसे पहले हम लोग पर्सन लिख देते हैं, पी या यहाँ पे लिख सकते हैं P Q R S T V, ठीक है, पर्सन लिख दिया हम लोग।
यहाँ पे फ्रूट लिख देते हैं पहले वाले कॉलम में और सेकंड वाले में हम लोग सिटी लिख देंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्लू क्या दिया हुआ है, फर्स्ट वन दिया हुआ है मेरा, सबसे पहला क्लू दिया हुआ है मेरा फर्स्ट कि Q likes mango and his favourite city is Chennai. तो क्यू को मैंगो पसंद है, मैंगो, और इसका फेवरेट सिटी क्या है मेरा, चेन्नई, ठीक है। फिर नेक्स्ट दे रहा है the one who likes, the one who likes, one whose favourite city is Pune likes watermelon. Since clear नहीं है कि देखिए यहाँ पे तीन वेरिएबल में फिक्स करने के लिए हमको तीनों वेरिएबल अटैच होना चाहिए था एक साथ, लेकिन ये फिक्स नहीं है तो एज इट इज रह जाएगा, ठीक है। इसको हम लोग होल्ड करके रखेंगे। ये मेरा सेकंड हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं T favourite city is Kolkata, third है मेरा T favourite city is Kolkata, तो टी का फेवरेट सिटी क्या है मेरा, कोलकाता है, तो यहाँ लिख देते हैं। Next R likes, fourth one है R likes guava and his favourite city is not Mumbai. R likes guava, guava and his favourite city is not Mumbai. तो आर को गुआवा पसंद है और इसका फेवरेट सिटी मुंबई नहीं है। W favourite city is Cochin, fourth हो गया, ये फिफ्थ होगा। W favourite city is Cochin and he does not either like banana और पियर। तो डब्ल्यू का फेवरेट सिटी क्या है मेरा, कोचिन है, और इसको क्या नहीं पसंद है, इसको बनाना नहीं पसंद है, और इसको क्या नहीं पसंद है, पियर्स नहीं पसंद है, ठीक है। The favourite city of one who like orange is Hyderabad, ठीक है। अब यहाँ पे भी चूँकि हम असाइन नहीं कर सकते हैं पर्सन को, तो इस डाटा को होल्ड पे रखेंगे, यानी ये सिक्स नंबर का डाटा है। Next T does not like pear, T को क्या पसंद नहीं है, पियर्स नहीं पसंद है, तो सेवेंथ होगा मेरा T does not like pears, तो टी को पियर्स पसंद नहीं है, तो यहाँ पे पियर्स लिखेंगे और इसको क्रॉस कर देंगे। फिर P favourite city is neither Pune nor Hyderabad. P का फेवरेट सिटी क्या है मेरा, पुणे भी नहीं है मेरा, आ, पुणे भी नहीं है मेरा और हैदराबाद भी नहीं है, ठीक है। सारे डाटा को लिख देंगे। तो पी फेवरेट ये एट हो गया, सेवन है ये एट यहाँ से, और S does not like watermelon, S को क्या पसंद नहीं है, वाटरमेलन, तो ये नाइन्थ हो गया मेरा। तो S where is S, S को वाटरमेलन, हाँ ठीक है। और कुछ कंडीशन था जो हम लोग होल्ड पे रखे हुए थे, वो था मेरा पुणे, आ, ये वाला कंडीशन था जिसको हम लोगों ने होल्ड पे रखा था, पुणे लाइक्स वाटरमेलन, क्योंकि असाइन ही नहीं कर पा रहे थे हम लोग, और ऑरेंज इज हैदराबाद मतलब फेवरेट है, ये दो को था। तो यहाँ पे देखिए पुणे जब जैसे ही पुणे को वाटरमेलन, तो यहाँ पे वाटरमेलन भी नहीं होगा फ्रूट में, चूंकि पुणे पी का फेवरेट सिटी पुणे नहीं है तो वाटरमेलन भी नहीं होगा, क्योंकि पुणे और वाटरमेलन एक दूसरे से असाइंड है, और हैदराबाद है तो, अ, हैदराबाद है तो ऑरेंज भी नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कट कर दिए। और कहीं पे देखते हैं, यहाँ पे देखिए एस में वाटरमेलन है, यानी यहाँ पे भी पुणे मेरा नहीं रहेगा। और देखते हैं नेक्स्ट, हम्म, और कोई नहीं है, ठीक है। तो कितना पोजीशन बच गया मेरा, एक दो तीन, इस साइड तो तीन बचा है, ठीक है। अब गौर कीजिए यहाँ पे पुणे नहीं रह सकता, हैदराबाद नहीं रह सकता है, और चेन्नई ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, कोलकाता ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, कोचिन ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, तो बचा मेरा दिल्ली या मुंबई, हो गया। अब दो फ्रूट है, सिटी और फ्रूट, जैसे पुणे को वाटरमेलन, यानी दो प्लेस हमको खाली रहना चाहिए। तो देखते हैं हम लोग को कहाँ दो प्लेस खाली है। तो एक तो यहाँ पे वी पे खाली है दो प्लेस, और एक मेरा यहाँ पे भी दो प्लेस खाली है, ठीक है, यहाँ पे। तो दिल्ली पुणे इन दोनों में से ऑक्यूपाई हो सकता है। यहाँ पे ऑलरेडी गावा है, लेकिन फ्रूट ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, ठीक है, यहाँ पे फ्रूट ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है लेकिन सिटी ऑक्यूपाइड नहीं है, तो हमको दो प्लेस चाहिए था, तो यहाँ पे ऑलरेडी पुट नहीं होगा। अच्छा एक चीज यहाँ पे कर सकते हैं, ये देखिए मुंबई यहाँ पे नहीं रहेगा, ठीक है, यहाँ पे दिल्ली मुंबई रह सकता है, और ये दो पोजीशन नहीं रहेगा मेरा पुणे के साथ, चूंकि पुणे को वाटरमेलन पसंद है, ऑलरेडी गावा दे चुका है, तो यहाँ पे हम लोग दिल्ली पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो मुंबई काट देंगे हम लोग, जैसे ही यहाँ दिल्ली पुट करेंगे तो यहाँ से दिल्ली कट जाएगा और मुंबई रह जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इस वाले में एस में पुणे और वाटरमेलन दो सिटी चाहिए, तो यहाँ पे हैदराबाद होगा, और हैदराबाद को ऑरेंज, मतलब एस का फेवरेट सिटी अगर हैदराबाद है तो उसका फेवरेट फ्रूट ऑरेंज है, तो इन दोनों को भी काट देंगे। और जो रेस्ट पोजीशन बचा है यानी वी का, यहाँ पे हम लोग पुणे लिखेंगे, और यहाँ पे पुणे को चूंकि वाटरमेलन पसंद है तो यहाँ सॉरी पुणे को नहीं वाटरमेलन पसंद है, वी का फेवरेट फ्रूट वाटरमेलन है, ठीक है, हो गया। तो यानी कि पूरा सिटी ऑक्यूपाइड है मेरा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सिटी ऑक्यूपाइड हो गया। अब फ्रूट यहाँ पे ऑक्यूपाइड नहीं है, वन टू और यहाँ पे थ्री, ठीक है। तो अब देखते हैं इसी में से एलिमिनेट करते हैं, तो थ्री फ्रूट है जिसमें से दो फ्रूट बनाना और पियर्स यहाँ पे नहीं चाहिए, फेवरेट नहीं है, तो यानी ऑब्वियस है इसका फेवरेट एप्पल होगा, तो बनाना और पियर्स को यहाँ से काट दीजिए, एप्पल हो गया। अब दो प्लेस बचा, ठीक है, पियर्स यहाँ पे नहीं होना चाहिए, तो यानी ऑब्वियस है थ्री पोजीशन पे पियर्स होगा, और बचा हुआ फ्रूट मेरा हुआ एप्पल हो गया, बनाना हो गया, ठीक है। तो अगर सेकंड पोजीशन पे बनाना हो जाएगा तो यानी इसको पियर्स को आप काट दीजिए। तो होप सो आप देख रहे हैं कि इस तरीके से हम लोगों ने इसको अरेंज किया। और अरेंज करने के दौरान हम लोगों ने देखा कि तीन वेरिएबल था, ठीक है। देखिए ये फर्स्ट वेरिएबल है, ये वाला, ये सेक्शन फर्स्ट वेरिएबल जहाँ पे पर्सन है, फ्रूट सेकंड वेरिएबल हो गया और सिटी थर्ड वेरिएबल हो गया, ठीक है। इसमें हम लोग नोट ये कर सकते हैं कि कहीं कहीं पे फ्रूट और सिटी एक दूसरे के साथ असाइन करके दे रहा था। जैसे यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं पुणे और वाटरमेलन के केस में ये दोनों एक साथ ही बैठेगा। फिर एक जगह था हैदराबाद और ऑरेंज के केस में, ठीक है। तो यहाँ पे हमको दोनों प्लेस खाली होना चाहिए एक साथ, तभी हम पुट कर सकते हैं। जैसे हम लोग यहाँ पे नहीं पुट कर पाते हैं, आर को नहीं पुट कर पाते क्यों, क्योंकि गावा ऑलरेडी प्लेस्ड है। तो यहाँ पे अगर हैदराबाद पुट करते हैं तो हमको ऑरेंज देना पड़ता, और अगर पुणे पुट करते हैं तो हमको वाटरमेलन देना पुट करता, वाटरमेलन पुट करना पड़ता, क्योंकि गावा ऑलरेडी यहाँ पे फेवरेट है इसका, तो पुट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो होप सो आपने देखा कि पहले क्वेश्चन में हम लोगों ने टू वेरिएबल पजल्स बनाया, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोगों ने थ्री वेरिएबल पजल्स बनाया, जहां पे मैक्सिमम काम हम लोगों ने एलिमिनेशन के द्वारा किया, ठीक है। कि अगर दो प्लेसेस पे दो, एक प्लेसेस पे दो फ्रूट नहीं हो सकता है तो नेक्स्ट हम लोग चूज करेंगे आउट ऑफ गिवन फ्रूट में से कि कौन सा फ्रूट मोस्ट अप्रोप्रिएट या कौन सा सिटी मोस्ट अप्रोप्रिएट है, ठीक है। तो आप एक बार इसको फिर से एक बार रिकैप कीजिए, वीडियो को फिर से आप देखिए। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम लोग फिर से नेक्स्ट नए क्वेश्चन के साथ आएंगे। होप सो आपको अच्छा लगा। Thank you everyone, have an awesome day.